Hello students, welcome here again on my channel JANKARI HITT, myself Hit Abhilashi Sharma. आज हम बात करेंगे Accountancy से रिलेटेड बड़ा important topic that is rectification of errors, गलतियों का सुधार। एरर्स, गलतियाँ, अशुद्धियाँ, कुछ भी कह सकते हैं हम। अशुद्धियों को शुद्ध करना जिसको कह सकते हैं हम समझने के लिए। और इसमें बात होगी अकाउंटिंग एरर्स क्या हैं, types of errors with practical, कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी करेंगे कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। Let's move ahead with me to discuss today's content. एक अलर्ट मैं हमेशा देता हूँ, वीडियो को कंप्लीट देखो, फुल स्क्रीन करके देखो अपने डिवाइस पर, और हेडफोन या ईयरफोन को यूज करो so that you can get complete content in easiest way and you can grab it permanently. Accounting errors क्या हैं, डायरेक्टली शुरू करते हैं स्टूडेंट्स। अकाउंटिंग एरर्स को अगर समझना हो तो हम कह सकते हैं कि अकाउंटिंग एरर्स आर मिस्टेक्स, वो गलतियाँ हैं that occurs due to inaccurate processing of accounting data. अगर हम अकाउंट से रिलेटेड डाटा को, इंफॉर्मेशन को इनएक्यूरेटली प्रोसेस करेंगे, गलत ढंग से उसकी प्रोसेसिंग होगी, लिखने का जो ढंग होगा उसमें कोई गलती होगी, तो उन मिस्टेक्स को हम अकाउंटिंग एरर्स कहते हैं। Errors can also be due to misinterpretation of facts, overwriting of facts, wrong application of accounting principles, etc. इसके अलावा भी कुछ हो सकता है। एरर्स जो है मेन, तो हम किसी फैक्ट को जिसकी हमने ट्रांजैक्शन की रिकॉर्डिंग करनी है उसको मिस इंटरप्रेट कर लिया, उसको गलत समझ लिया और गलत लिख दिया। परचेज फर्नीचर किया, परचेज में लिख दिया, बस परचेज वर्ड बढ़ा और फर्नीचर का ध्यान नहीं रखा कि वो गुड्स है या नहीं। किसी फैक्ट की ओवर राइटिंग कर दी, कटिंग कर दी। अकाउंटिंग प्रिंसिपल जो हमने किए होते हैं, personal, real and nominal account, उन प्रिंसिपल्स को सही ढंग से अप्लाई नहीं किया, तो उसके कारण जो मिस्टेक्स होती है उन सभी मिस्टेक्स को, उन सभी गलतियों को हम अकाउंटिंग एरर्स कहते हैं। टाइप्स ऑफ एरर्स क्या है, इसके रिगार्डिंग आपको एक बता दूँ, नीचे जो मैंने एक अलर्ट लिखा है, see video number A27EH and A27EP। H का मतलब हिंदी में है, पी का मतलब पंजाबी है, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन। इन वीडियोस को देखें एरर्स को जानने के लिए। एरर्स जो trial balance से रिलेटेड चैप्टर है उसमें डिटेल में आप समझ सकते हैं टाइप्स ऑफ एरर्स, क्योंकि उसमें हम देखते हैं कि कुछ एरर्स जो trial balance को इफेक्ट करती हैं, which are revealed by trial balance, फिर जो इफेक्ट नहीं करती trial balance से पता नहीं चलता, not revealed by trial balance, उस ढंग से इन गलतियों को बांटकर देखा गया।
उसका लिंक मैं आज की वीडियो के नीचे दे रहा हूं, उसको देख सकते हो आप, जरूरी है उसको समझना। आओ आज के चैप्टर के अकॉर्डिंगली types of errors को हम दो हिस्सों में बांटकर देख रहे हैं। सेम कॉन्सेप्ट है, वहां पर भी ऑलमोस्ट मिलता हुआ, लेकिन वो trial balance के पॉइंट ऑफ व्यू से था। एरर्स ऑफ ओमिशन, भूलने की गलतियां, पूरा भी भूल सकते हैं, आधा अधूरा भी भूल सकते हैं। That is why errors of omission are two type, complete error and partial error, आंशिक गलतियां और पूर्ण गलतियां। एक एक के बारे में आगे बात करेंगे। एरर्स ऑफ कमीशन, इसमें चार टाइप हैं, errors of principle, errors of posting, compensating error and error of casting. जो अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स हैं, लेजर पोस्टिंग करनी है, टोटलिंग करते हुए कुछ compensatingerrors हो सकती हैं, एक एक के बारे में बात करेंगे। ये जो एरर ऑफ कमीशन है ये चार टाइप की। आओ आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले एरर्स ऑफ ओमिशन, भूलने की गलतियां होती क्या है, नाम ही बता रहा है। If a transaction has not been recorded in the accounting books is termed as error of omission. अगर अकाउंटिंग बुक्स में लिखी नहीं है वो गलती, गलती हो गई फिर तो। These error will not affect trial balance as transaction hasn't been entered in any side debit or credit of any account. क्योंकि जो भूलने की गलती है अगर हम उसको पूर्ण रूप से भूल गए हैं तो ध्यान रखना उस एरर का, उस गलती का trial balance पे कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ेगा, बैलेंस फिर भी मिलता रहेगा trial balance का टोटल। कारण क्या है उसको समझो, क्योंकि ना तो हमने डेबिट साइड में किसी अकाउंट की एंट्री की, ना क्रेडिट साइड की कोई एंट्री हुई। जब एंट्री हुई ही नहीं तो trial balance रिवील नहीं करता ऐसी गलतियों को। ये दो टाइप की हैं, ये ध्यान रखना, complete error and partial errors. Complete error जो पूर्ण रूप से भूल गए हैं उसका trial balance पे कोई इफेक्ट नहीं है। पार्शियल एरर आंशिक गलतियां जिनको हम एक हिस्से को भूल गए हैं तब trial balance नहीं मिलता। मान लो एक एंट्री थी पर machinery account debit to cash, machinery account में हमने पोस्टिंग कर दी, कैश में नहीं की, ये पार्शियल एरर होगी, आधी अधूरी गलती होगी, तो trial balance नहीं मिलेगा क्योंकि हम डेबिट कर चुके हैं, क्रेडिट वाले में पोस्टिंग नहीं की, तो नहीं मिलता उस हालत में। ये ध्यान रखना। कोई भी Business transactions जो जर्नल या सब्सिडरी बुक्स में रिकॉर्ड होगी, जब लेजर पोस्टिंग करने लगे किसी एक हिस्से में कर दी, एक में पोस्टिंग नहीं हुई, तो उन एरर्स को हम एरर्स ऑफ ओमिशन का पार्शियल एरर्स का रूप कह सकते हैं। नेक्स्ट है एरर ऑफ कमीशन। पहले जाने कि एरर ऑफ कमीशन होती क्या है। When a person responsible for maintenance of books of accounts commit mistakes such as, जिस व्यक्ति ने बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करनी है वो ऐसी कुछ गलतियां कर दे, वो सारी की सारी गलतियां एरर ऑफ कमीशन है। Wrong totalling of subsidiary books, सब्सिडरी बुक्स का गलत टोटल कर दिया। Posting same amount on wrong side, amount ठीक था लेकिन रॉन्ग साइड पे कर दिया किसी अकाउंट के। पोस्टिंग का मतलब लेजर पोस्टिंग होता है, ध्यान रखो। एरर्स इन बैलेंसिंग, बैलेंसिंग कर रहे थे फिर गलती कर दी, गलत बैलेंस निकाल दिया। पोस्टिंग द रॉन्ग अमाउंट, गलत अमाउंट कहीं पोस्ट कर दिया। Errors in carry forward the total, जब टोटल को आगे कैरी फॉरवर्ड करना था तब गलती कर दी। एरर्स ऑफ डुप्लीकेशन, कोई चीज दो बार लिख दी एक हिस्सा उसका, उसको एरर ऑफ डुप्लीकेशन कहते हैं। तो ये और इसके अलावा बहुत सी टाइप की गलतियाँ जो भूलने के अलावा होती हैं वो सारी की सारी एरर ऑफ कमीशन का पार्ट बन जाती हैं, जिसमें मैंने बताया कि चार टाइप की एरर ऑफ प्रिंसिपल क्या है। Errors occur due to wrong application of principle of accounting as purchase of furniture pass through purchase book और परचेज अकाउंट। अगर हम प्रिंसिपल मिस्टेक्स कर देंगे, किसी अकाउंट को डेबिट करना था क्रेडिट कर दिया, क्रेडिट करना था डेबिट कर दिया, या हमने सीखा हुआ था जो परचेज किया फर्नीचर उसको हम परचेज बुक में लिख दिया, फर्नीचर अकाउंट को नहीं लिखा। डिपेंड करेगा गलती किस तरह की है। कुछ गलतियाँ ऐसी भी हो सकती है जिसका trial balance पे इफेक्ट ना पड़े, कुछ ऐसी हो सकती है इफेक्ट पड़े। जैसे मान लो फर्नीचर को हमने परचेज बुक में लिख दिया, कर तो डेबिट ही दी ना, तो trial balance मिल जाता है। क्लियर? compensating errors क्या होती हैं? Those error in which effect of one error is neutralized by the effect of another error. ध्यान से, जिसमें एक गलती का असर किसी दूसरी गलती ने खत्म कर दिया हो, न्यूट्रलाइज का मतलब जीरो कर दिया हो उसका इफेक्ट। मान लो as excess debit of salary account in one transaction neutralized by excess credit of commission received in another transaction. मान लो हमने गलती से किसी एक जगह पर एक ट्रांजैक्शन में सैलरी अकाउंट को ज्यादा डेबिट दिखा दिया 500 रुपीज के साथ, मान लो किसी और ट्रांजैक्शन में किसी और दिन कमीशन जो रिसीव हुई थी वहाँ पर 500 रुपीज कमीशन अकाउंट को ज्यादा क्रेडिट दिखा दिया। एक बार ज्यादा डेबिट एक बार ज्यादा क्रेडिट, तो trial balance पे इफेक्ट क्या हो गया, न्यूट्रलाइज्ड, कोई असर ही नहीं पड़ेगा। पहली गलती के असर को दूसरी गलती ने ठीक कर दिया, इनको कंपनसेटिंग एरर या हर्जाना पूर्ति गलतियाँ कहते हैं, ध्यान रखना भाई। Error of posting, when any transaction has been entered correctly in journal entry but wrongly posted in the ledger. Journal entry ठीक की पर पोस्टिंग गलत कर दी, उनको एरर ऑफ पोस्टिंग कहते हैं। Purchase of machinery 1 lakh posted in machinery account 10,000। Machinery purchase की थी 1 लाख की, मशीनरी अकाउंट में 10,000 लिख दिया जब पोस्टिंग करने लगे, इनको एरर ऑफ पोस्टिंग कहते हैं। Fourth one is error of posting के बाद फोर्थ वन है error of casting.
Those errors which occur due to wrong totaling of ledger accounts or subsidiary books as undercasting or overcasting of any account are known as error of casting. वो सारी गलतियां Dear students जो लेजर अकाउंट्स या सब्सिडरी बुक्स की गलत टोटलिंग कर दी हो, गलत बैलेंसिंग कर दी हो, उसकी अंडरकास्ट या ओवरकास्ट कर दिया हो। अंडरकास्ट होता है कम दिखा देना किसी चीज को, ओवरकास्ट होता है ज्यादा दिखा देना किसी अकाउंट को। उन सभी गलतियों को हम errorsofcasting कहते हैं। क्लियर? तो स्टूडेंट्स गलतियां तो होगी Accountancy में, कोई भी अकाउंटेंट ऐसा नहीं करता कि गलती होगी, जैसे जनरली स्टूडेंट करते हैं, कॉपी में गलती है काट दिया, काट के दोबारा लिख लिया, पेज फाड़ दिया। अगर Accountancy में ऐसा होने लगे बुक्स ऑफ अकाउंट्स में तो इसको फ्रॉड माना जाएगा। उसकी जगह हमें रेक्टिफाई करना पड़ता है एज ए अकाउंटेंट। रेक्टिफिकेशन, उन गलतियों का सुधार करो, कुछ ऐसा करो कि वो गलतियों का जो इफेक्ट है बुक्स ऑफ अकाउंट में, जो नेट इफेक्ट है वो ठीक हो जाए। की गई गलतियों को ठीक करने की जो प्रोसेस है that one is known as rectification of errors. When any error detected before preparation of, ये ध्यान रखना जब हम गलतियों का सुधार करेंगे इसमें तीन टाइप की स्टेजेस हैं। एक स्टेज तो है जो फर्स्ट स्टेज की मैं बात कर रहा हूं, rectification of errors before preparation of trial balance. Trial balance अभी बनाया नहीं था हमने, हमने जर्नल एंट्री कर दी, लेजर पोस्टिंग कर दी और गलतियां मिलनी शुरू हो गई। अगर कोई ऐसी गलती है जो trial balance बनाने को पहले से हो, उसको हम स्टेज फर्स्ट में कैसे ठीक करते हैं वो सीखते हैं। जब कोई एरर trial balance को बनाने से पहले मिल जाए, वो दो तरह की गलतियां हो सकती हैं, वन साइडेड और टू साइडेड एरर्स। क्या होती हैं one sided error? No generate, one sided error का मतलब ध्यान से सीखो पहले, सिंपल सी बात है अभी। जब किसी गलती का इफेक्ट सिर्फ एक ही साइड पे या एक ही अकाउंट पे पड़ रहा है, डेबिट बढ़ रहा है या क्रेडिट, trial balance हमने बनाया नहीं है अभी, तो उस हालत में हमें कोई जर्नल एंट्री पास करने की जरूरत नहीं है। जिस अकाउंट पे असर पड़ रहा है सीधा उस लेजर अकाउंट में उस असर को हम ठीक कर देंगे। डेबिट कम है तो ज्यादा डेबिट दिखा देंगे, क्रेडिट कम है तो ज्यादा क्रेडिट दिखा देंगे। डेबिट ज्यादा दिखा दिया, करना क्रेडिट था, ये ध्यान रखना मेरी। ओवर, जब कहीं पे भी हमने ज्यादा कोई चीज दिखा दी, डेबिट ज्यादा या क्रेडिट ज्यादा, उसका इफेक्ट ठीक करना कैसे होता है कि अगर डेबिट ज्यादा दिखा दिया तो क्रेडिट कर दो उसको उतने अमाउंट के साथ, अगर क्रेडिट ज्यादा दिखा दिया तो उतने अमाउंट के साथ डेबिट कर दो। ये नहीं कि होता कि उसमें से माइनस करेंगे हम, ये ध्यान रखना।
कैसे? वन साइडेड एरर के बारे में ध्यान से देखो मैंने क्या लिखा, no journal entry is required, only concern ledger account going to be rectified. सिर्फ संबंधित लेजर अकाउंट को ठीक कर लेंगे। Let sale book was cast 1000 in place of 1500। Sale book का जो कॉस्ट करने लगे हम, उसका टोटल करने लगे, वो 1000 कर दिया 1500 की जगह पे। टोटल 1500 आ रहा था, कास्टिंग का मतलब टोटलिंग होता है, 1000 कर दिया तो उसका असर क्या होगा, सेल बुक का टोटल जाता है सेल अकाउंट में। इसका मतलब सेल अकाउंट 500 रुपए से कम कास्ट हुआ, 1500 करना था 1000 कर दिया। अब जो 500 कम कास्ट हुआ उसको हम और दिखा देंगे। अब सेल अकाउंट होता क्या है, क्रेडिट, तो सेल अकाउंट को 500 के साथ और क्रेडिट कर देंगे जब भी सेल होती है, तो उसको क्रेडिट करते हैं तो सेल अकाउंट को हम क्रेडिट कर देंगे, जितना कम क्रेडिट हुआ था उतना और कर देंगे। अब सेल अकाउंट देखो बना हुआ है by sundry debtors errors in casting rupees 500, credit कर दिया 500 के साथ, इसके साथ उस गलती का इफेक्ट ठीक हो गया। सन्ड्री डेटर क्यों लिखा आपको पता होना चाहिए, सेल बुक में वही सेल आती है जो हम उधार सेल करते हैं, जिसको सेल करते हैं उनसे हमने पैसे लेने होते हैं और वो पर्सन क्या होते हैं, बिजनेस के डेटर्स, तो हमने और डेटर्स दिखा दिए 500 के, क्योंकि कम टोटल किया था। समझ लगा, ये है वन साइडेड एरर। इसको हम ध्यान से देखें, कुछ और एक एग्जांपल लेते हैं। The following errors detected before preparation of trial balance rectify them. ये गलतियां मिली हमें trial balance से पहले। Sale book was undercast by rupees hundred, sale book hundred rupees से अंडरकास्ट मैंने कम दिखाई गई, तो ज्यादा दिखा दो भाई। सेल बुक को ज्यादा दिखाने का मतलब सेल अकाउंट को ज्यादा दिखा दो। सेल अकाउंट होता क्या है आपको पता है सबको, क्रेडिट होता है, तो सेल अकाउंट को हंड्रेड रुपीज के साथ और क्रेडिट कर देंगे। Sale account should be credited with rupees hundred. ये इसका आंसर नहीं है, ये आपको बताया है, विश्लेषण किया है। वैसे तो हम वैसे ही सेल अकाउंट बनाएंगे, वहां सन्ड्री डेटर्स लिख देंगे जैसे मैंने पहले बताया था। फाइव हंड्रेड रुपीज के साथ बाय सन्ड्री डेटर्स लिख के यहां पर दिखा देंगे। सेल सेकंड है, sale book is overcast by rupees hundred, two hundred. Sale book को हमने दो सौ रुपए के साथ ओवरकास्ट मैंने ज्यादा दिखा दी सेल, तो अब माइनस तो कर नहीं सकते भी, क्योंकि सेल क्या होती है, जब भी सेल करते हैं क्रेडिट, ज्यादा क्रेडिट दिखा दिया तो उसका इफेक्ट कैसे ठीक होगा, उसको 200 के साथ ज्यादा दिखाया था क्रेडिट तो 200 डेबिट कर देंगे। तो क्या लिखा है मैंने, sale account should be debited with rupees two hundred, दो सौ रुपए के साथ हम सेल अकाउंट को क्या कर देंगे, डेबिट, तभी जो ज्यादा क्रेडिट दिखाया उसका असर ठीक हो जाएगा। वैसे ही उसी ढंग से सेल अकाउंट बनाएंगे और डेबिट साइड में दिखा देंगे। Purchase book is undercast by rupees three hundred. Purchase book को हमने तीन सौ रुपए के साथ कम दिखाया, अंडरकास्ट मैंने कम शो कर दिया किसी ट्रांजेक्शन के कारण जब उसकी टोटल कर रहे थे। अंडरकास्टिंग का मतलब होता है टोटलिंग में कहीं गलती होगी।
तो इफेक्ट क्या पड़ा, परचेज अकाउंट भी कम हो गया फिर तीन सौ रुपए के साथ। परचेज को और दिखा देंगे, अब कम हुआ है तो ज्यादा दिखा देंगे, गलती तभी ठीक हो सकती है ना, अंडरकास्ट की है तो अब और दिखा देंगे तीन सौ। परचेज अकाउंट जब भी परचेज करते हैं डेबिट होता है, तो परचेज अकाउंट को तीन सौ के साथ और डेबिट कर देंगे। देखो लिखा हुआ है मैंने, purchase account should be debited with rupees three hundred. Fourth क्या है, purchase book is overcast by rupees four hundred. Purchase book को हमने फोर हंड्रेड के साथ ज्यादा दिखा दिया, इसका मतलब परचेज अकाउंट भी ज्यादा बन गया फोर हंड्रेड के साथ। परचेज अकाउंट होता डेबिट है जब भी परचेज होती है, अब उसके ज्यादा दिखाने का असर कैसे ठीक कर सकते हैं हम? यस, आप सही सोच रहे हो, उसको क्या कर देंगे, फोर हंड्रेड के साथ क्रेडिट कर देंगे। Purchase account should be credited with four hundred. बनाना हमें वैसे ही सेल और परचेज अकाउंट बनाना पड़ेगा जैसे मैंने इससे पहले की एग्जाम्पल में बताया था आपको। तो स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं। Rectification एरर की जो फर्स्ट स्टेज है ये थी वन साइडेड एरर। अब बात करते हैं टू साइडेड एरर। जब भी टू साइडेड एरर हो तो तीन स्टेप चाहिए होते हैं। Write correct entry that should be, पहले वो करेक्ट एंट्री लिख लो जो होनी चाहिए थी उस ट्रांजैक्शन के कारण। राइट रॉन्ग एंट्री, जो एंट्री हमने कर दी है फिर वो दिखाओ। Pass rectifying entry to cancel the effect of error, फिर एक सुधार करने वाली एंट्री दिखा दो जिससे जो गलती की है उसके असर को ठीक किया जा सके। ये तीन काम करने होते हैं। क्यों करने होते हैं ध्यान से, टू साइडेड एरर है, कोई ऐसी गलती जिसके कारण टू साइडेड एरर है, दोनों साइड में गलती होगी, डेबिट में भी और क्रेडिट में भी, दो अकाउंट इफेक्ट हो रहे हैं। तो पहले हम करेक्ट एंट्री डालेंगे that should be जो होनी चाहिए थी, फिर वो डालेंगे जो गलत लिख दी उसने बुक्स ऑफ अकाउंट में समझने के लिए, तो फिर वो एंट्री लिखेंगे जिससे उस गलती को जो इफेक्ट है उसको ठीक किया जा सके। एग्जाम में हमें सिर्फ रेक्टिफाइड एंट्री लिखनी होती है, करेक्ट और रॉन्ग लिखने की जरूरत नहीं है, ये समझने के लिए बता रहा हूं मैं आपको। कैसे एग्जांपल देखते हैं। Let purchase of rupees two thousand from Mahinder entered in day book rupees two hundred. Mahinder से परचेज की भी फोर थाउ-, टू थाउजेंड की, पर डे बुक मतलब परचेज बुक में दो सौ रुपये दिखा दिए, अठारह सौ रुपये कम दिखा दिए भी। ध्यान से, जब परचेज बुक की टोटलिंग में गलत नहीं हुआ, परचेज बुक में ही कम दिखा दिया, तो डबल साइडेड इफेक्ट हो गया, परचेज अकाउंट पर भी इफेक्ट पड़ गया और महिंदर के अकाउंट पर भी असर पड़ गया। यह टू साइडेड एरर। तो हम क्या करेंगे, क्योंकि परचेज दो हज़ार की थी, दो सौ दिखाई तो अठारह सौ रुपये कम है, अब अठारह सौ की परचेज और दिखा देंगे, बस सीधी बात ये है। तो ध्यान से देखो, करेक्ट एंट्री जो होनी चाहिए थी वो एक्चुअली ये होनी चाहिए थी, purchases account debit to Mahinder's account. Wrong entry कर क्या दी, purchases account debit to Mahinder's account two hundred की कर दी, अठारह अठारह सौ रुपये कम है तो हम रेक्टिफाइड एंट्री कर देंगे। अब purchases account debit to Mahinder's account eighteen hundred eighteen hundred. ध्यान से सोचो, दो सौ दो सौ की उसने रॉन्ग एंट्री की थी, अठारह सौ की अब हमने रेक्टिफाइड एंट्री कर दी, टोटल कितना हो गया, वही दो हज़ार बन गया। एग्जाम में हमें सिर्फ ये एंट्री डाल के आनी है, ये आपकी समझ के लिए मैंने बताया कि करेक्ट एंट्री होनी क्या चाहिए थी, गलत एंट्री क्या लिख दी।
ताकि हम डिफरेंस पता कर सकें किस अकाउंट को कितना डेबिट या क्रेडिट करके हम उसका इफेक्ट ठीक कर सकते हैं गलती का। समझ लगी बात? एक और एग्जांपल देखो, let purchase of 8000 from Sunny entered in the day book 800। Purchase की थी 8000 की, एंट्री होनी चाहिए थी purchase account debit to Sunny, पर डे बुक परचेज बुक में हमने एंट्री कर दी 800 की, तो जब परचेज बुक में ही 800 की एंट्री कर दी तो नेचुरली परचेज अकाउंट और सनी के अकाउंट पे भी असर पड़ेगा। तो गलत एंट्री क्या कर दी, purchase account debit to Sunny, ये अकाउंट इतने इतने के साथ डेबिट और क्रेडिट हुए। रेक्टिफाइंग क्या होगी, क्योंकि 8000 की परचेज थी, हमने 800 दिखाए हैं तो बहत्तर सौ रुपए कम दिखाए हैं, तो और दिखा देंगे। एंट्री क्या बन गई, rectifying entry, purchases account debit to Sunny's account. ध्यान से देखो, परचेज 800 पहले कर चुके थे, 8000 की परचेज थी तो 7200 की परचेज हमने और दिखा दी। क्लियर? सनी का अकाउंट 800 के साथ क्रेडिट होना चाहिए था, पर किया कितने के साथ, 800 के साथ, 7200 के साथ और क्रेडिट कर देंगे। दैट इज रेक्टिफाइंग एंट्री। हमने एग्जाम में ये एंट्री दिखानी होती है जब सोल्यूशन करते हैं। Rectification of error stage second. अब सेकंड स्टेज की बात करते हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेज है, rectification after preparation of trial balance before final account. हमने trial balance बना दिया, गलतियां मिल गई, अभी फाइनल अकाउंट नहीं बनाया था, तब भी वही दो केस हो सकते हैं, वन साइडेड एरर और सेकंड हो सकता है two sided errors. One sided error में ध्यान रखो, मैंने trial balance में डिटेल में इससे रिलेटेड एक वीडियो है 39 ईपी का मतलब पंजाबी में भी है और हिंदी में भी है as a medium of instruction, जिसमें मैंने सस्पेंस अकाउंट के बारे में डिटेल में बताया ये क्यों जरूरत पड़ती है, क्योंकि जब trial balance मिलते नहीं, हमने फाइनल अकाउंट की हर हालत में पर्टिकुलर डेट तक बनाने हैं, जितना डिफरेंस आ रहा है trial balance को मिलान करने में, तो अकाउंटेंट एक नया अकाउंट शुरू कर देता है, सस्पेंस अकाउंट, मतलब इतने अमाउंट का डाउट है। जैसे जैसे गलतियां मिलती जाती हैं सस्पेंस अकाउंट का बैलेंस अपने आप खत्म होता चला जाता है, कम होता चला जाता है। लास्ट में जब सारी गलतियां मिल जाती हैं तो सस्पेंस अकाउंट जीरो हो जाता है। जी जैसे जैसे हम सस्पेंस अकाउंट से रिलेटेड आगे रिलेटेड प्रैक्टिकल करेंगे तब आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले बात जो मैं कर रहा हूं, ध्यान से सुनो मेरी बात, सस्पेंस अकाउंट का यूज तभी होता है जब वन साइडेड एरर हो। टू साइडेड एरर में तो हम जनरल एंट्री पास कर देंगे, जैसे मैंने अभी बताया था थोड़ी देर पहले कि टू साइडेड एरर में हमें सिर्फ जनरल एंट्री पास करनी होती है, वही तीन स्टेप लेके। लेकिन वन साइडेड एरर में एक अकाउंट पे असर पड़ रहा है, trial balance बन चुका है, तो अब हम लेजर अकाउंट नहीं बनाएंगे, दूसरा इफेक्ट किस पे दिखाएंगे, सस्पेंस अकाउंट पे। ध्यान रखना।
इसमें दो स्थितियां हो सकती हैं, to dis to balance और disagree trial balance, to post doubtful items. कोई आइटम डाउटफुल है तब भी सस्पेंस अकाउंट को यूज कर सकते हैं, या trial balance नहीं मिल रहा तब भी सस्पेंस अकाउंट यूज होता है। दो स्थितियां हो सकती हैं जब सस्पेंस अकाउंट का यूज बनता है। कैसे? Let a businessman gets rupees, get, businessman gets cash rupees 3000 but forgets that who sent the money. Businessman को 3000 किस, किसी से कैश मिला, पर वह ये भूल गया कि पैसे किससे मिले हैं। अब याद नहीं भी, जिस दिन याद आएगा ठीक कर लेगा। तो अब एंट्री क्या करे, छोड़ भी नहीं सकता। Cash account debit to suspense account. ध्यान रखो एक अकाउंट है जो वो सस्पेंस था, उसके बारे में डाउट था, वो किसको शिफ्ट कर दिया, सस्पेंस अकाउंट को। उस व्यक्ति का नाम नहीं पता, जिस दिन उस व्यक्ति का नाम पता चल जाएगा, क्लियर, तो सस्पेंस अकाउंट को डेबिट कर देंगे, उस व्यक्ति को क्रेडिट कर देंगे जिसका एक्चुअल नाम होना चाहिए था। ऐसे होता है बिजनेस में। पर अब हमें पता चला कि 3000 का कैश प्राप्त किया पर व्यक्ति का नाम पता नहीं, वो सस्पेंस अकाउंट में डाल दिया, cash account debit to suspense. ऐसी हालत में सस्पेंस अकाउंट को यूज किया जाता है। जब टू साइडेड एरर होती हैं, इसके बारे में मुझे ज्यादा बताने की जरूरत नहीं, वो मैं आपको बता चुका हूँ। सेम वे है जो trial balance को बनाने से पहले गलतियां मिलने पर होता है। Write correct entry that should be, ठीक एंट्री डाल लो पहले रफ काम में जो होनी चाहिए थी। Write wrong entry that has been passed, फिर रफ काम में ही वो एंट्री डाल लो जो उसने गलत डाल दी। अब आपको साफ दिखने लगेगा कि हमसे गलती को ठीक कैसे कर सकते हैं, तो हम रेक्टिफाइड एंट्री डाल देंगे। तीसरा step, pass rectifying entry to cancel the effect of error. वो मैं आपको समझा चुका हूं कि तीन स्टेप में कैसे वो ऐसी गलतियों को ठीक करते हैं जिन गलतियों का दो अकाउंट पे इफेक्ट पड़ रहा है, डेबिट और क्रेडिट पे। स्टूडेंट्स आगे देखो ध्यान से, purchase of stationery of rupees 3000, stationery purchase की 3000 की, has been recorded in cash book rupees 30, cash book में 30 रुपीज लिख दिए अभी, क्लियर। करेक्ट एंट्री क्या होनी चाहिए थी, stationery account debit to cash 3000 3000। Wrong entry pass क्या कर दी, stationery account debit to cash. Entry account तो ठीक है पर अमाउंट थर्टी थर्टी रुपीज, इसका मतलब 2970 कम दिखाई एंट्री, तो हम और डाल देंगे। अब पेपर में हमें एग्जाम में जब सॉल्व करना था तो ये एंट्री डालनी होती है। ये आपकी समझ के लिए मैंने बताया कि करेक्ट एंट्री ये होनी चाहिए थी, ये कर दी उसने जो रॉन्ग एंट्री, उसका इफेक्ट कैसे ठीक कर सकता है, रेक्टिफाइंग एंट्री से। एंट्री क्या बन गई, stationery account debit to cash, जितना अमाउंट दोनों अकाउंट में कम था उतना हमने डेबिट और क्रेडिट कर दिया 2970। नरेशन कैसे लिखते हैं, जैसी ट्रांजेक्शन हो वैसी बीइंग करके लिख के नीचे लिख देते हैं now rectified, कि अब ठीक कर दिया हमने। Now rectified का मतलब जैसे being stationery purchase rupees 3000 recorded as rupees 30 in cash book, now rectified, अब हमने ठीक कर दिया इसको। समझ लगा? ऐसे करते हैं इफेक्ट ठीक जब भी ये डबल अकाउंट का इफेक्ट होता है, ये मैं आपको पहले भी समझा चुका हूं।
The following errors been detail numerical question है, लास्ट में हम जल्दी जल्दी करते हैं। The following errors were located after preparation of trial balance. Trial balance बना चुके हैं। Assume that there exist a suspense account, हम मान लेते हैं वहां पर बोल रहा है वो कि सस्पेंस अकाउंट है, इसका मतलब trial balance मिल नहीं रहा था, ये हुआ, पर सस्पेंस अकाउंट का हमें बैलेंस नहीं दिया हुआ, तो हमने इनको ठीक करना है। जैसे जैसे हम आगे सॉल्व करेंगे तब इन सारी ट्रांजेक्शन को मैं आपके लिए पढ़ूंगा। नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं, वहां पर मैंने सोल्यूशन भी साथ में दिखाया है। जैसे देखो फर्स्ट ट्रांजेक्शन क्या है, इसमें जो दिखाया गया है इसको समझने की कोशिश करो। Sale of goods on credit to Arun for rupees 152 posted to his account 125। क्या ध्यान से पढ़ो, क्रेडिट सेल की है अरुण को एक सौ बावन रुपए की, पर उसके अकाउंट में 125 पोस्ट कर दिए, सिर्फ उसके अकाउंट में, पोस्ट टू हिज अकाउंट। इसका मतलब जो सेल थी वो तो ठीक थी, उसके अकाउंट को गलत पोस्ट किया एक सौ बावन के साथ उसके, क्यों जब सेल करते हैं एंट्री सोचो क्या होगी, Arun account debit to sale, credit sale थी, अरुण के अकाउंट को हमने डेबिट करना था 152 के साथ, वर 125 के साथ किया, 27 कम डेबिट किया, तो अब और डेबिट कर देंगे। एंट्री क्या बन गई, ध्यान देखो, अरुण अकाउंट डेबिट 27 के साथ हमने इसको डेबिट कर दिया, जितना कम डेबिट किया था उतना अब डेबिट कर दिया। अब दूसरा कोई गलती है ही नहीं, तो दूसरा इफेक्ट किस पर पड़ेगा, क्योंकि trial balance बन चुका है, सस्पेंस अकाउंट एग्जिस्ट करता है, तो दूसरा अकाउंट हम किसको शिफ्ट कर देंगे, to suspense account 27 27, being wrong amount posted to Arun's account now rectified. Second देखो, bought goods from Lakshmi on credit for rupees 550 credit to her account by rupees 505। हमने लक्ष्मी से क्रेडिट गुड्स परचेज की हैं, बाउट मींस परचेज की 550 की। एंट्री क्या होगी ध्यान से सोचो, purchase account debit to Lakshmi, ऐसा होना चाहिए था, कर दी। पर हुआ क्या, जब लक्ष्मी के अकाउंट को हम पोस्ट कर रहे थे उसके अकाउंट को चा-, 505 के साथ क्रेडिट किया, जबकि करना कितने के साथ था, 550 के साथ। 45 रुपीज कम पोस्ट किया उसके अकाउंट को, उसके अकाउंट को कम क्रेडिट किया 45 के साथ, तो अब कर देंगे। तो हमने क्या किया, टू लक्ष्मी अकाउंट, लक्ष्मी के अकाउंट को 45 के साथ क्रेडिट कर दिया। अब डेबिट किसको करेंगे, सस्पेंस अकाउंट को। समझ लगा? जो वन साइडेड एरर होती हैं trial balance बनाने के बाद सस्पेंस अकाउंट एग्जिस्ट करता है, तो हमें लेजर अकाउंट नहीं बनाना होता, तो ऐसे ही जनरल एंट्री डालते हैं, क्योंकि दूसरा इफेक्ट हम सस्पेंस अकाउंट को दिखाते हैं। Third one, purchase of furniture from Abhi for rupees 404। अभी से फर्नीचर परचेज किया 404 का, ऑन क्रेडिट उधार परचेज किया, तो एंट्री होनी चाहिए थी फर्नीचर अकाउंट डेबिट टू अभी।
Was debited to furniture account, furniture account को डेबिट किया, बिल्कुल होना चाहिए था डेबिट, बट अमाउंट गलत कर दिया as rupees four zero four four zero, चार सौ चालीस के साथ डेबिट कर दिया, जबकि करना कितने के साथ था, 404 के साथ डेबिट। इसका मतलब ज्यादा डेबिट कर दिया अभी। अब कम कैसे कर सकते हैं, जितना ज्यादा डेबिट किया उतना क्रेडिट कर दो। तो एंट्री क्या बन गई, हमने फर्नीचर अकाउंट को 36 के साथ क्रेडिट कर दिया क्योंकि 36 के साथ ज्यादा डेबिट किया था। दूसरा इफेक्ट किसको दिखा देंगे, सस्पेंस अकाउंट को। एंट्री क्या बनी, suspense account debit to furniture account. Next है machinery purchased, purchase machinery for cash 200 was not posted to machinery account. Machinery purchase की 200 रुपए की, एंट्री क्या बन गई, machinery account debit to cash, ऐसा होना चाहिए था। जब पोस्टिंग करने लगे मशीनरी अकाउंट में पोस्ट नहीं किया, कैश के बारे में चुप है, इसका मतलब कैश में तो कर दिया उसने, machinery account debit to cash. Machinery में नहीं पोस्ट किया तो अब कर देंगे, मशीनरी अकाउंट डेबिट होना चाहिए था, हम डेबिट कर देंगे, मशीनरी अकाउंट डेबिट। दूसरा किसी अकाउंट पे गलती नहीं है, वन साइडेड है, टू सस्पेंस अकाउंट, वो हमने किसको डाल दिया, सस्पेंस को। लास्ट वन है the total of purchase book 89 was carry forward as 98। Purchase book का टोटल किया भी 89, पर जब कैरी फॉरवर्ड करने लगे अगले पेज पे, अगले पीरियड के लिए, तो 98 लिख दिया, 9 रुपीज ज्यादा लिख दिया। परचेज बुक को ज्यादा लिखने का मतलब होता है परचेज अकाउंट भी ज्यादा हो गया 9 रुपीज के साथ। परचेज अकाउंट होता गया डेबिट, अब कम कैसे कर सकते हैं, उसको 9 के साथ क्रेडिट कर देंगे। तो हमने परचेज अकाउंट को क्या कर दिया, क्रेडिट टू परचेज अकाउंट 9। दूसरा इफेक्ट किस पे पड़ेगा, कोई और अकाउंट पे है नहीं, तो वो किस पे जाएगा, सस्पेंस अकाउंट। ये है dear student use of suspense account. ध्यान से, सस्पेंस अकाउंट का यूज तभी होता है जब trial balance बन चुका है, सस्पेंस अकाउंट एग्जिस्ट कर रहा है और वन साइडेड एरर है, हमने जो गलती की है उसका एक अकाउंट पे असर पड़ रहा है, जिस अकाउंट पे असर पड़ता है उस असर को हमने ठीक करना है। और दूसरा इफेक्ट है जो डेबिट या क्रेडिट, वो सस्पेंस अकाउंट को कर देंगे, ये ध्यान रखना किसी भी ऐसी गलती के लिए। तो students I think the whole concept is quite clear. आपके लिए जो प्रॉब्लम है कोई कमेंट बॉक्स में जाके लिखें, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। इस चैनल पर और बहुत सी वीडियो हैं, आप उनको देखिए, आने वाली वीडियोस का इंतजार कीजिए। कॉमर्स इकोनॉमिक्स से रिलेटेड मोटिवेशनल वीडियोस भी हैं इसी चैनल पर। एक बात और ध्यान से सुने, सस्पेंस अकाउंट से रिलेटेड डिटेल में न्यूमेरिकल क्वेश्चन, ये पार्ट फर्स्ट था, हम पार्ट सेकंड में करेंगे rectificationoferrors में। तो students thank you very much.